नमस्कार सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि हमने पिछले 2 दिन पहले आप सभी को होम विजिट शेड्यूल्ड के बारे में आपको जानकारी दी थी एक वीडियो के माध्यम से कि होम विजिट शेड्यूल्ड में जो भी लाभार्थी हैं उन सभी लाभार्थियों का डेटा अचानक से गायब हो चुका है। तो जैसे कि हमने उस वीडियो में भी आपको बताया था कि जो सितंबर महीने का जो डेटा है जो लाभार्थियों का, वो डेटा वहां से हटा दिया गया है और जो आने वाला अक्टूबर महीना है उस अक्टूबर महीने का डेटा इस होम विजिट में अपलोड किया जाएगा। काफ़ी सारी सेविकाओं का कमेंट आया कि हमारे भी पोषण ट्रैकर ऐप से सभी लाभार्थियों का डेटा गायब हो चुका है। तो देखिए फाइनली यहाँ पे जो होम विजिट शेड्यूल्ड है वो आज 4 तारीख है, तो 4 तारीख के डेट में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि सभी लाभार्थियों का डेटा फाइनली यहाँ पे अक्टूबर महीने में अपलोड कर दिया गया है और इसमें किस प्रकार के बदलाव किए गए हैं तो सारी जानकारी आपको कंप्लीट इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो आप सभी लोग इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए आज इस वीडियो में आपको होम विजिट के ही बारे में बताऊंगा, जो कि होम विजिट में कितने लाभार्थियों के घर पे जाके होम विजिट करना है। और आप सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं ने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, क्योंकि जो भी नए नए अपडेट आ रहे हैं वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। और जैसे कि हमने एक और वीडियो के माध्यम से बताया था कि जो 8.1 वर्जन है जिसमें सभी आंगनबाड़ी सेविकाएँ जो ऑफलाइन मोड है उस ऑफलाइन मोड में आप लॉगिन कर सकती हैं, अपना दैनिक ट्रैकिंग का हाजिरी बना सकती हैं, ये सारी सुविधाएं आपको मिलेगी। तो आपने हमारे उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं इसका लिंक आई बटन और एंड स्क्रीन में दे दूंगा, वहां से जाके आप हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं कि 8.1 में क्या क्या नए अपडेट आए हुए हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं होम विजिट शेड्यूल्ड की। तो सबसे पहले यहाँ पे होम विजिट शेड्यूल्ड को ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद देख सकते हैं कि फाइनली यहाँ पे अक्टूबर महीने का जो डेटा है वो यहाँ पे अपलोड कर दिया गया है। तो इस बार कितने लाभार्थियों के घर पे हमको होम विजिट करना है तो मैं आपको बता दूं कि आपने जितने भी पोषण ट्रैकर ऐप में लाभार्थियों को ऐड किया है उन सभी लाभार्थियों का डेटा होम विजिट शेड्यूल्ड में भी ऐड किया गया है। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि सभी लाभार्थी जो दिख रहे हैं वो आपको बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन में भी देखने को मिल जाएंगे। तो जैसे यहाँ पे बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन ओपन करते हैं तो देख सकते हैं कि जितने भी लाभार्थी हमने बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन में ऐड किया है वो सभी लाभार्थी हमको होम विजिट शेड्यूल में भी देखने को मिल जाएंगे। क्योंकि देखिए पहले जो सितंबर महीने में डेटा अपलोड किया गया था जिसमें कि गर्भवती महिला और किशोरवय लड़कियां का डेटा अपलोड नहीं किया गया था, लेकिन इस बार जो किशोरी लड़कियां और गर्भवती महिला है उनका भी डेटा यहाँ पे अपलोड किया गया है। तो अब हमको इनके घर पे भी जाके होम विजिट करना है।
तो जैसे हम किसी भी लाभार्थी का मॉड्यूल ओपन करेंगे तो आपको उसमें देखने को मिलेगा कि हमको कितने लाभार्थियों के घर पे आज जाकर होम विजिट करना है। जैसे कि यहाँ पे आप ओपन करेंगे 6 महीने से लेकर 3 साल वाले बच्चों की सूची, तो यहाँ पे देखिए ड्यू टू डे, अपकमिंग और लेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे कि अपकमिंग वाले पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखने को मिलेगा कि जितने भी बच्चे हैं वो आने वाले डेट में आपको इनके घर पे होम विजिट करना है। तो जितने भी बच्चे आपने ऐड किए हैं सभी बच्चों का यहाँ पे देख सकते हैं कि कौन से बच्चे के घर पे कौन से दिन हमको होम विजिट करना है। जैसे कि यहाँ पे 5/10/2021 को एक बच्चा है जिसके घर पे होम विजिट करना है, यानी कल 5 तारीख आने वाला है। तो उसमें आपको यहाँ पे इस बच्चे का ऐड कर दिया जाएगा ड्यू टू डे में, जिसमें कि आप उस लाभार्थी के घर पे जाके जो यहाँ पे सिंबल मिलेगा उस सिंबल पे क्लिक करेंगे तो आपका वो डेट खुल जाएगा। अभी आप लोग क्लिक करेंगे तो कोई भी डेट नहीं ओपन होगा। तो उसी डेट पे आप लोग सेलेक्ट कीजिएगा जिस दिन आपको होम विजिट करना है। अगर आप लोग होम विजिट का डेट मिस कर देते हैं तो वो आपको लेट वाले ऑप्शन में दिखाने लगेगा। तो लेट वाले ऑप्शन में भी आप लोग जाके उसको भर सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि जितना भी ड्यू टू डे में हम लोग का डेटा मिल रहा है होम विजिट करने का, तो हम लोग उसी दिन सभी जितने भी बच्चे हैं चाहे लाभार्थी हैं उनका डेट उसी दिन हम लोग डाल दें। इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि जितने भी बच्चे आप लोग को देखने को मिलेंगे, तो जैसे कि यहाँ पे 3 से 6 साल के जो बच्चे हैं इनमें भी 5 तारीख से ही जो होम विजिट का ऑप्शन खुलने वाला है। यहाँ से देख सकते हैं 5/10/2021 यानी कल से इस बच्चे का जो डेटा है वो ड्यू टू डेट में यहाँ पे अपलोड कर दिया जाएगा। देख सकते हैं सभी लाभार्थियों का इसी प्रकार से अभी दिखा रहा है। अगर जैसे कि हमने गर्भवती महिला का लिस्ट ओपन किया तो यहाँ पे 8/10 का दिखा रहा है, यानी कि जब 8 तारीख आएगा तो उस दिन यहाँ पे ड्यू टू डे में वो उस लाभार्थी का डेटा शो करने लगेगा। तो इसी प्रकार से सभी लाभार्थियों का डेटा यहाँ पे अपलोड कर दिया गया है। तो आप सभी लोग चेक कर लीजिएगा कि हमको कितने लाभार्थी के घर पे किस दिन होम विजिट करने जाना है। तो आप सभी लोग अपने हिसाब से देख लीजिएगा और उसके बाद जो भी डेट है वो आप लोग उसमें भर दीजिएगा। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी को इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानकारी मिल गई होगी। वीडियो हमारा ये कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और हमारा ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक में, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।